दोस्तो आजके इस वीडियो में आप सबको दिखाने वाला हूँ कि मिट्टी का जो दिया होता है। वो कैसे पकता है। यहाँ अपे आप लोग देख सकते हैं कि यह मिट्टी का परतन बनना स्टार्ट हो गया। और यह कुल दिया है। आप लोग देख सकते हैं więc कि हम लोग को काम आज क्या है कि इसको दिया को उठा के बोरा में रखना है और उसके बाद इस जगा को सफाई करना है क्योंकि यहां पर फिर से जो है न्यू भाठा लगने वाला है दिया का तो चलिए वह भी दिखाते हैं आप सब को देखिए हम कहीं चले गए तब तक आए तो देखिए इतना सब दिया रखा गया है उसी जगाओ पे जहां हम दिया पहले पका हूए दिया उठा रहे थे ऊपे आप जो कर्चे वाल दिया रखा रहा है क्योंकि इसको भी पकाना है लाल बनाना है दी पावली आ रहा है सुब दी पावली छट आ रहा है तो उसके लिए दीया हम लोग तैयार कर रहा है आप लोग देख सकते हैं कैसे दीया पकता है तो यह देखिए अब जो एक छली दीया रखा गया अब दूसरे छली के लिए यह उसके भूसा भीगा जा रहे है भूसा पत अब इसके बहूंपर से पता हे तिया रखाए गा मतलब आप घर में जा रहे हैं तो दिया लाने के लिए घर में इतना सारब दिया है इसको भी निकाल करके सब्सक्राइब सब्सक्राइब जबहें जो है पता है यह कप्टी मतलब धाकना होता है ना धाकना इसके भूसा रखेंगे एक फटाफट सभी कि हम लोग मिलके अधर दिये इतना सारा धाकना और उसके बाद भूसा फेंके फिर से मैं इसको बराबर कर रहा हूं लग गया है और इसके बाद से फिर से भूसा रखके जो है अब जो है इसमें आगी केसे डलाता है जो बीच वाला दीख रहा ना नदिया उसके अंदर आगी डला गया है और आया बाड़ी लीपने का जैसे आप लोग बोलते हैं लेवर ना तो में लीपने के लिए पांकी तय समात्र बागी है लिपने से फाइदा यह होता कि आगी जो यह बाहर नहीं आता और फाइनली गाइस देखिए पूरा लिपा गया और इसके अंदर आग भी जलग आप लोग देख सकते हैं तो कैसा लागा आप लोग कमेंट करके